तो फ्रेंड्स, बहुत बड़ी खबर निकल करके सामने आ गई है आप लोगों के बीच। O M R answer sheet का जो चेक इन हो रहा है वो दोस्तों अब आप लोगों को कैसे चेक हो रहा है वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। आज से यानी कल से दो दिन से कॉपी चेक होना शुरू हो चुका है, जिसमें कि दोस्तों आज जो O M R answer sheet आया है, जैसे चेक हो रहा है वैसे से देखने से पता चल रहा है कि सभी लोगों को, सभी अक्सर स्टूडेंट को 50 में 50 पूरे मार्क्स मिल रहे हैं, पूरे में पूरे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हो रहे हैं। ऐसे में दोस्तों उम्मीद की जा रही है कि अब आप लोगों का इस बार जो रिजल्ट है, फाइनली आप लोगों का रिजल्ट बेहतर आने वाला है, बेहतर से बेहतर आने वाला है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। झूमो नाचो और मिठाई मंगा लो। तो आज सारा चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा डिटेल्स में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलना दोस्तों, क्योंकि मैं अपने चैनल पर जो भी चीज़ आप लोगों को बताता हूँ पूरा क्लीन एंड क्लियर तरीका से आप लोगों को बताता हूँ। दोस्तों खबर ये है कि जैसे ही आप लोगों को ये पता है कि दो दिन से कॉपी का मूल्यांकन शुरू हो गया है और बहुत सारे स्टूडेंट को, स्टूडेंट के पास जो है बहुत फर्जी कॉल आ रहा है। आप लोगों को फर्जी कॉल से बचना है। कोई भी इसी तरह का आप लोगों को झांसे में दे सकता है कि कॉपी शुरू हो चुका है तो मैं आप लोगों को जो है रिज़ल्ट जो आप लोगों का पेंडिंग होगा उसके लिए आपको भरपाई करना वाल करे करना पड़ेगा, यानी कुछ पैसा आप दीजिए। अगर आप इतना पैसा देते हैं तो मैं आपको फर्स्ट डिवीज़न करा दूंगा, इतना पैसा देते हैं तो आज, आज मैं आप लोगों को पास करा दूंगा। इस तरह के कॉल्स, बहुत सारे फर्जी कॉल आपके पास आ सकते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट के पास कॉल्स भी आया है, बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे सवाल भी किया है। इसलिए आपको इस तरह के कॉल से बच करके रहना है। तो आज कुछ मैं नया चीज़ आप लोगों को नहीं बताऊंगा, बस यही चीज़ बताऊंगा कि आप लोगों के फर्जी कॉल से बचना है। और नया चीज़ आज का ये है कि O M R answer sheet, O M R answer sheet जो है वो दोस्तों कॉपी का जो जाँच शुरू हो रहा है, ऐसे में ये पता लगाया जा सकता है कि 50 में 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिन्होंने भरा है उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हो रहे हैं। ऐसा हो सकता है, पूरा यकीन के साथ मैं तो नहीं कह सकता हूं, क्योंकि जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं इसमें दिया गया है कि 50 में 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जिन स्टूडेंट ने सही सही भरा था उसका सही सही 50 में 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आए हैं, उसका आंसर बिल्कुल सही आया है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का क्या है कि कुछ भी भर के आ गए, तो जिसने जितना भरा उसको तो उतना आना तय है, लेकिन जिसको ये भरोसा नहीं था कि मैंने 50 में 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही किया है तो शायद मुझे 49 नंबर आ जाए। अब ऐसा नहीं है, अगर आप 50 में 50 सही करके आए हैं तो आपको 50 में 50 मिलेगा। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है आप लोगों के लिए। एक और बात बता दूं दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि किस किस को पैसा दस हज़ार, पंद्रह हज़ार और आठ हज़ार मिल सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट डिवीज़न जो भी करते हैं, जो भी एस सी एस टी के या फिर E B C one category के होते हैं, उन लोगों को पैसा मिलेगा फर्स्ट डिवीज़न वालों को, ठीक है। सभी को नहीं मिलेगा, जनरल को नहीं मिलेगा। इसमें दोस्तों सिर्फ ई बी सी वन और एस सी एस टी वालों को ही दस हज़ार रुपया मिलेगा, ठीक है। ऐसे में लड़की को दोस्तों जो भी फर्स्ट करते हैं वो सबको मिलेगा, छात्रा को सबको मिलेगा, केवल छात्र को ई बी सी वन और उसमें दोस्तों जो भी एस सी एस टी के छात्र हैं उसे मिलेगा। अब बात करते हैं पेंडिंग रिजल्ट के बारे में। पेंडिंग रिजल्ट के बारे में मैं आपको ये बता दूं दोस्तों कि जिसने भी सेट कोड सही से नहीं भरा है, जिसने भी O M R answer sheet में वाइटनर का प्रयोग किया है, नाखून का प्रयोग किया है, ब्लेड का प्रयोग किया है, उसका भी रिजल्ट पेंडिंग में आने की संभावना है दोस्तों। उसका भी रिजल्ट हो सकता है पेंडिंग में आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो में मैंने जितना भी बताया कुछ आपको ज़रूर समझ में आया होगा, कुछ नई जानकारी मिला होगा तो कॉमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएगा। और कहीं भी कोई कन्फ्यूजन होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो भी चीज़ मैं आप लोगों को बताऊं पूरा क्लियर तरीका से बताऊं। ऐसा नोटिफिकेशन जो है मुझे आया था और आप लोगों ने बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर देखा भी होगा कि दोस्तों फर्जी कॉल से आपको बचना है। बहुत सारे स्टूडेंट के पास फर्जी कॉल आए हैं। कुछ लोग ये कहेंगे, अपने आसपास के लोग ही कहेंगे कि इतना पैसा दो मैं तुमको फर्स्ट करा दूंगा, सेकेंड करा दूंगा, आपको पास करा दूंगा। तो ऐसा नहीं होता है। जब तक कॉपी पूरा तरह से चेक नहीं हो जाता है आप लोगों को फर्जी आदमियों से और फर्जी कॉल से बचना है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि मेरी बातें आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलना। और आपको दोस्तों इंस्टाग्राम आईडी अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाएगा। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है Suraj Kumar the best, Suraj Kumar the best. जैसे ही इंस्टाग्राम आईडी पे खोजिएगा, सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। और टेलीग्राम का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर के जुड़ जाइए। कल जैसा कि जिनका भी उन्नीस फरवरी को एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था, जिनका भी उन्नीस फरवरी को एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था, उनका एग्ज़ाम जो है कल है। उनका एग्ज़ाम कब है? कल है दोस्तों। प्रथम पाली में उनका एग्ज़ाम फिर से होगा जिनका रद्द हो गया था। ठीक है, तो दोस्तों आठ बजे रात में, आज आठ बजे रात में आप लोग जो है मेरे साथ क्लास करना मत भूलिएगा, क्योंकि उस क्लास में मैं सामाजिक विज्ञान का मोस्ट एंड इम्पॉर्टेंट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ करने वाला हूं। इसलिए आठ बजे जरूर आइएगा। अगर डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन आप रात में आठ बजे देख लेते हैं तो यकीन मानिए आपको चालीस में चालीस आना तय है। गारंटेड के साथ कहता हूँ, आपको चालीस में चालीस आना तय है, लिख के देता हूं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आप मेरे से बातों से संतुष्ट होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।